दोस्तों नमस्कार, मैं दीपक पांडे मुदगल और आप देख रहे हैं The Nation. दो खुफिया एजेंटों को जो पाकिस्तान के लिए जासूसी कर रहे थे उन्हें गिरफ्तार किया गया है राजस्थान से। और राजस्थान में ये जो दो लोगों की गिरफ्तारी हुई है, इनमें से एक व्यक्ति भीलवाड़ा निवासी है जिसका नाम है नारायण सिंह लाल गदरी, जो 27 वर्ष का है। दूसरा जयपुर से है जिसकी उम्र 24 साल है, कुलदीप शेखावत। ये दो लोग पाकिस्तान के लिए जानकारी मुहैया कराते थे और सेना की खुफिया जानकारी वहां भेजा करते थे। इसके लिए ये कैसे काम करते थे उस सबको बताया है वहां के खुफिया विभाग के महानिदेशक उमेश मिश्रा ने कि ये दोनों किस तरीके से काम कर रहे थे, उदयपुर के एरिया में कैसे अपने प्लान को अंजाम दे रहे थे, ये दोनों करते क्या हैं और कैसे इस तरीके से इस लाइन में आए, मतलब पाकिस्तान के एजेंट बन गए जबकि भारतीय हैं। बेरोजगारी का दौर है और आदमी धर्म जब बेच रहा है तो ये तो सिर्फ सिद्धांत वाली बात है। तो अब देशभक्ति कैसे बिक रही है उसको भी समझ लीजिए। क्या झंडा लगाने से देशभक्ति आ जाएगी? जबकि अंदर से पेट भूखा होगा तो फिर कहते हैं कि गद्दारी आती है। और तब ये एक शेर निकल पड़ता है, जब ये ये शेर निकलता है कि भूखे पेटों को जो देशभक्ति सिखाने वाली बात आती है कि तन की हवस मन को गुनाहगार बना देती है, बाग के बाग को बीमार बना देती है। अरे भूखे पेटों को देशभक्ति सिखाने वालों, भूख इंसान को गद्दार बना देती है, गद्दार बना देती है। आज जो ये दोनों शख्स गद्दार हैं, हम इनको लेकर ये नहीं कहेंगे कि इन्होंने गलत नहीं किया, गलत तो किया, पर आज देश में कुछ लोग जो गलत कर रहे हैं, चाहे अभी कुछ समय पहले एक लड़का जो आईएसआई एजेंट बन आईएसआई का बनकर अपने आप को हाईलाइट कर रहा था, उसको भी समझना होगा कि कैसे वो आईएएस की तैयारी करने वाला, कलेक्टर बनने की चाह रखने वाला व्यक्ति कैसे इस लाइन में आ गया। तो आज ये दो शख्स पकड़ा गए हैं। ऐसा हो क्यों रहा है देश में? अब इन सब बातों को एक सिलसिलेवार में आपको बताता हूं। ये दोनों व्यक्ति कुलदीप शेखावत और नारायण सिंह लाल, ये दोनों व्यक्ति जो हैं, इसमें कुलदीप शेखावत से जब बयान लिया गया तो उन्होंने अपने बयान में यह बात कही कि वो एक आ, पाकिस्तानी महिला से, देखिए ये इस समय चल रहा है जिसे हम हनी ट्रैप कहते हैं, कि पाकिस्तानी महिला सोशल मीडिया पर जुड़ती है कुलदीप शेखावत से, जिसके बदले वो पैसे मुहैया कराती है और उनसे कहती है कि आप सेना के जवानों से दोस्ती कीजिए और उनसे हमें ये ये जानकारी दीजिए। अब जानकारी है क्या है, धीरे धीरे खुलती जाएंगी। जो सबसे ज्यादा जानकारी है वो नारायण सिंह लाल से निकल कर आ रही है। नारायण सिंह लाल से क्या निकली है? नारायण सिंह लाल कुलदीप शेखावत जो है वो शराब की दुकान पर सेल्समैन का काम भी करते हैं। ये और एक और उनका जो डेजिग्नेशन है वो भी बता दूं, मतलब कितनी तनख्वाह मिलती होगी आप समझ सकते हैं। अब नारायण सिंह लाल जो हैं वो भीलवाड़ा निवासी हैं और ये कुछ नहीं करते। ये पहले बताते हैं अपने विषय में, कुल्फी बेचा करते थे, ठेला लगाया करते थे और पांचवी आठवीं तक पढ़े हुए हैं। पढ़ाई की कोई विशेष इनको वो नहीं है, उनको खुद ही नहीं पता वो कहां तक पढ़े हैं। इन सबको लेकर आज जब ये बात उठ रही है तो नारायण सिंह लाल ने बताया कि उन्हें पहले एक व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ा गया। अचानक से जो नंबर जुड़ जाते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़े वो, जिसमें 250 सदस्य थे, जहां पे अश्लील सामग्री परोसी जाती थी। जब वो उससे बाहर एग्जिट हुए, उन्होंने बताया एक सप्ताह बाद वो उससे बाहर आ गए, लेकिन उसके बाद ही उनके पास एक कॉल आता है जिसका नंबर प्लस नाइन टू, आप भी याद रखिए प्लस नाइन टू ये पाकिस्तानी नंबर होता है। उस नंबर से कॉल आता है, उस पर कोई व्यक्ति अनिल नाम का बात करता है। अब वो वास्तविक नाम है या नहीं वो एक अलग बात है। अनिल कहते हैं उनसे कि भाई आप ग्रुप से क्यों एग्जिट हुए, जब आप सवाल करते हैं तो फिर उनसे पूछते हैं कि आप ग्रुप से एग्जिट क्यों हुए और आ, क्या कारण है। तो उन्होंने कहा चलो कोई बात नहीं, मैं आपको एक व्यक्ति से मिलवाता हूं, आप बेरोजगार हैं तो आपको एक अच्छी रोजगार की व्यवस्था हम करवाएंगे। तब वो जाते हैं किसके पास, पाकिस्तान इंटेलिजेंस ऑपरेटिव पीआईओ के साहिल के पास, जो दिल्ली में रह रहे हैं। ऐसा नारायण लाल ने बताया है कि वो दिल्ली में रहता है वो व्यक्ति। उसकी मुलाकात करवाई जाती है साहिल से, अनिल नाम के शख्स द्वारा। अनिल और साहिल उसको मिलवाते हैं। अब अनिल और साहिल मिलकर उसको समझाते हैं कि कैसे पैसे कमाना है और क्या-क्या आपको करना है। उन्होंने कहा कुछ ज्यादा नहीं करना, आप एक बार हमारे संग पाकिस्तान चलें और पाकिस्तान में आपको जॉब लगवा दी जाएगी। तो इसके चलते वो व्यक्ति अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड, जो भी उसके पास जरूरी डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो उपलब्ध करवा देता है। इसके बाद उसको अब कैसे क्या समझाया बुझाया जाता है ये तो वो जाने और वो लोग जाने, लेकिन बयानों में ये बात स्पष्ट हो रही है उमेश मिश्रा द्वारा कि किस उमेश मिश्रा जो महानिदेशक हैं खुफिया एजेंसी के, वो बता रहे हैं कि जो नारायण लाल ने बयान दिए हैं वो इसके बाद कहते हैं, नारायण लाल बताते हैं अपने बयानों में कि उनसे कहा जाता है कि दो सिम कार्ड खरीद लीजिए और इन सिम कार्डों को खरीदकर, मतलब जो भारतीय सिम कार्ड है वो खरीदकर पाकिस्तान इंटेलिजेंस ऑपरेटिव द्वारा बताए हुए पते पर भेज दीजिए। अब इनसे करते क्या है, पाकिस्तानी सोशल मीडिया हैंडल बनाते हैं, उनका यूज करते हैं भारत के एक सिम कार्ड का, और पाकिस्तान से, पाकिस्तान में रहते हुए वो सिम कार्ड का यूज करते हुए यहां के लोगों के साथ संबंध बनाते हैं, मतलब एक संपर्क साधते हैं, फिर जानकारियां निकालते हैं। अब इस तरीके से उसको जो अगला टास्क मिला कि तीन सिम कार्ड और भेज दीजिए, उसने भेज दिए, उसके बदले में उसे पैसे भी मिले।
कुलदीप शेखावत को एक लड़की पैसे दे रही थी, यहां इनको अनिल और साहिल नाम के व्यक्ति जो पाकिस्तानी है वो पैसे दे रहे थे। अब इसके बाद जो उन्हें अगला टास्क मिलता है वो ये मिलता है कि उदयपुर के अंदर जो छावनी एरिया है, जो ऑफिसर्स एरिया है, जहां पे पुलिस सेना जो रहते हैं, पुलिस कर्मी, सेना वाले, सेना के जवान, फौजी वगैरह जो रहते हैं, जो आर्मी एरिया होता है, वहां आप जाइए। तो ये वहां जाकर भाई साहब नारायण लाल रेकी करते हैं और रेकी कर कर वहां की पूरी रेकी कर कर आ, बताते हैं कि यहां वीडियो फुटेज वगैरह सब उन्हें उपलब्ध कराते हैं। अब उनको एक अगला टास्क मिलता है वहां से कि आप जाइए और वहां पर एक शॉप खोल लीजिए, और शॉप खोलने के लिए उनको 4 से 5 लाख रुपए भी ऑफर कर दिए गए थे। तो बताया जाता है कि नारायण लाल को फोटोकॉपी की शॉप खोलने के लिए इसलिए कहा गया, देखिए और भी कोई शॉप खोली जा सकती, और भी कोई दुकान खोली जा सकती, लेकिन फोटोकॉपी की दुकान खोलने का मतलब है कि जो आर्मी एरिया के लोग आएंगे वो डॉक्यूमेंट्स फोटोकॉपी कराएंगे और उन फोटोकॉपीज के जरिए वो सारी फोटोकॉपीज पाकिस्तान को देनी रहेगी। तो जो पाकिस्तान पीआईओ है उसको देनी रहेगी, पाकिस्तान इंटेलिजेंस को। तो इसके चलते वो दुकान भी देख लेता है और उस दुकान का गूगल मैप के द्वारा वो दुकान की लोकेशन भी बता देता है कि यह दुकान इस एरिया में स्थित है और यहां दुकान डाली जा सकती है। इन सब के बदले एक व्यक्ति मतलब कुलदीप शेखावत लड़की के साथ संपर्क में होते हुए यहां के जो आर्मीज हैं उनके साथ संपर्क बनाकर उनकी जानकारी निकालता है, जो जो वो कहते हैं। दूसरा व्यक्ति सिम कार्ड भेजता है, साथ ही एक फोटोकॉपी की दुकान खोलने के लिए तैयार हो जाता है उदयपुर में छावनी एरिया में, जिससे कि वो किस तरीके से ये सारी चीजों को अंजाम दे सके। लेकिन ये सब मुराद पूरी होती उनकी, उससे पहले ही पुलिस इन्हें धर दबोच लेती है और राजस्थान की जो इंटेलिजेंस ब्यूरो है उनके हत्थे ये दोनों चढ़ जाते हैं। अब ये सब बातें जब सामने आ रही हैं उठ उठ के, तो आप सोच के देखिए, एक तरफ देशभक्ति चल रही है, तिरंगा यात्रा चल रही है, उस बीच में किस तरीके से लोग पैसों की खातिर जमीर बेच रहे हैं। खैर जमीर क्या, लोग जमीन भी बेच देते हैं जब पैसे मिलते हैं, और पैसे मिलते हैं तो धर्म भी बेच देते हैं। ऐसी कई घटनाएं सामने हैं। क्या धर्म बेचकर बताइए भारतीय जनता पार्टी सत्ता में नहीं आई, जबकि उनके ही लोग धर्म के नाम पर गाय कटवाने का काम करते हैं। अल कबीर नाम की कंपनी, फिर नाम ले लेता हूं। इसके बाद क्या सरकारी कंपनी बेचकर पूंजीपति मित्रों को फायदा नहीं पहुंचाया जा रहा? दो बात। अब इन सब के चलते सोचिए, धर्म बेच दिया, सरकारी कंपनी बेच दी, तो ये बेचारे तो अपना पेट पालने के लिए सिर्फ जानकारी दे रहे हैं, इनको क्या पता ये देश के साथ गद्दारी है कि वफादारी है। जानकारी के बदले क्या कीमत भारत को चुकानी पड़ सकती है, ये अंदाजा इन्हें नहीं है। बस इनको इतना पता है कि तिरंगा उठा लेंगे तो देशभक्त हो जाएंगे। शायद सिर्फ इतना ही समझाया गया है अभी तक।
लेकिन ये शायद समझाया जाता कि भाई पैसे ऐसे कमाए जाते हैं और सही रास्ता ये है, तो शायद ऐसे लोग कभी गलत रास्ते पर नहीं आते। अच्छे रोजगार उपलब्ध कराए जाते तो शायद ये गद्दारी ना करते और शायद ऐसे लोगों पर विशेष ध्यान दिया जाता, तिरंगे की आड़ में हर किसी को देशभक्त नहीं बनाया जाता तो शायद ऐसा नहीं होता। खैर, सवाल जवाब चलते रहेंगे, अयास कयास होती रहेंगी। अपने कमेंट्स जरूर कीजिएगा जिससे हमें पता लग सके कि ये दोनों शख्स ने गलत किया या फिर वास्तविकता में ये सरकार के कुशासन के परिणाम हैं जिससे ये चीजें हो रही हैं। बने रहिए हमारे साथ। मैं दीपक पांडे मुदगल और आप देख रहे थे The Nation. धन्यवाद, जय हिंद।